हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से अपने वीडियोस के साथ मैं हाजिर हूँ आपके सामने और आज हम बना रहे हैं वीडियो एक्सरसाइज 2.2 का, जिसमें हम क्वेश्चन नंबर 11 से क्वेश्चन नंबर 16 तक के क्वेश्चंस लेंगे। ठीक है, और पिछले जो वीडियोस हैं आपने नहीं देखे हैं तो ज़रूर जाकर देख लीजिए। ठीक है, लिंक मैं दे दूँगी। ठीक, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 11, ठीक है, मैं बुक से पढ़ती हूँ पहले, फिर हम सॉल्यूशन करेंगे। ठीक है, question number 11 is Baichung's father is 26 years younger than Baichung's grandfather and 29 years older than Baichung. The sum of the ages of all the three is 135 years, and what is the age of each one of them? Solution. Let the Baichung's age be x. हमने बाईचुंग के एज x मान ली। तो क्वेश्चन में क्या कहा है कि बाईचुंग्स के फादर की एज क्या है, x प्लस ट्वेंटी नाइन। वो क्या है, 29 इयर्स ओल्डर देन बाईचुंग है। और फिर क्या कहा है, बाईचुंग्स के ग्रैंडफादर की जो एज हो जाएगी वो क्या होगी, वो अपने बेटे से यानी कि बाईचुंग्स के फादर से 26 ईयर ओल्डर हैं, है ना। तो हम इसमें 26 ऐड कर देते हैं, तो ये हो गई इनके ग्रैंडफादर की एज, फादर की एज, और बाईचुंग तो एक्स ईयर के हैं। ठीक है, अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या कहा है, देखिए इन तीनों की एज जो है उनका सम है 135। तो ठीक है भाई, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन क्या हो जाएगा, x plus x plus twenty nine plus ये x plus twenty nine plus twenty six is equal to one hundred thirty five है। बस इसको सॉल्व कर लेते हैं, हमें तीनों की एज अलग अलग पता चल जाएगी। इसको सॉल्व करते हैं, ये हो गया आपका x plus x plus twenty nine, फिर ये हो गया x, इसको सम कर लें हम तो ये हो गया सिक्स एंड नाइन, ये हो गया आपका fifteen, two two four and this is five, right, and one hundred thirty five. ये हो गया हमारा थ्री एक्स। अब एक काम करते हैं, इन्हें भी प्लस कर लेते हैं, नाइन टेन और ये हो गया fourteen, five six seven eight and one hundred thirty five. Three x is equal to क्या हो गया वन हंड्रेड थर्टी फाइव और एटी फाइव अब राइट हैंड साइड में जाएगा, माइनस हो जाएगा। फाइव में से फोर वन आया, थर्टीन में से एट और कितना हो गया, ये हो गया हमारा फाइव, टेन और ये thirteen, yes. X is equal to क्या हो गया fifty one by three. Solve कर दीजिए, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री और कितना हो गया टू, थ्री सेवन जा, यानी एक्स की वैल्यू आ गई आपकी 17। ये निकला आपका एक्स। एक्स क्या है? बाईचुंग्स की एज, ये हो गई आपकी 17। अब बाईचुंग्स के फादर की एज कितनी हो गई? 17 में 29 आपको प्लस करना है, कितना हो जाएगा 7 और ये हो गया 14, 15, 16, 2, 3 एंड दिस इज 4, ठीक, ये हो गया 46। अब आइए ये निकाल देते हैं कि ग्रैंडफादर की एज क्या होगी। एक्स हो गया आपका 17 प्लस 29 और प्लस 26, तो यहाँ तो 46 हो गया था, 46 में यदि मैं 26 और ऐड कर दूँ तो ये हो गया 12, 4 एंड 3 हो गया 7। यस, तो तीनों की एज क्या क्या निकली है, 17, अब उसके पापा 46 एंड ग्रैंडफादर जो है वो है 72 ईयर्स ओल्ड। ठीक है, ये है आपका आंसर। फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 14 है। क्वेश्चन नंबर 14 है, Lakshmi is a cashier in a bank. She has currency notes of denominations rupees 100, rupees 50 and rupees 10 respectively. The ratio of the number of these notes is 2 raised to 3 raised to 5. The total cash with Lakshmi is rupees 4 lakhs. How many notes of each denomination does she have? Friends, solution. Let the number of notes be 2x, 3x and 5x. Okay. उसके बाद देखिए 4 लैक्स टोटल रुपीज हैं, ठीक है, तो 100 रुपीज के 2x नोट, 50 रुपीज के 3x नोट, 10 रुपीज के 5x नोट, इतने मिलकर 4 लाख बने। ठीक है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस ये हो गया हमारा। बस इसको सॉल्व करते हैं। आपको निकालना है नोट्स कितने कितने हैं, यानी आपको टू एक्स, थ्री एक्स और फाइव एक्स निकालने हैं। ठीक है, तो चलिए इसको सॉल्व करिए। ये हो गया आपके पास टू हंड्रेड एक्स प्लस ये हो गया आपका वन हंड्रेड फिफ्टी एक्स प्लस ये हो गया आपका fifty x is equal to हो गया आपके पास 4 लाख रुपीज़, राइट। सॉल्व कर दीजिए इन, इनको आप वन फिफ्टी, फिफ्टी, टू हंड्रेड हो गया, two hundred, two hundred, four hundred हो गया, एक्स इज इक्वल टू हो गया आपके पास 4 लाख। यानी एक्स यदि आप सॉल्व करो तो यहाँ से भी यदि देखिए टू जीरोस तो यहीं से चले गए, अब 4 से मैं 4 कैंसिल आउट करती हूँ तो 4 वन जा 4, 0, 0 एंड 0, यानी 1000 रुपीज़, यानी जो आप नोट हो गए एक्स इज इक्वल टू आ गए 1000 रुपीज़। अब देखिए 100 रुपीज़ के थे टू एक्स नोट, तो वही बोल रहा है 100 के कितने हैं और फिर 50 के कितने हैं और 10 के कितने हैं, तो 100 के टू एक्स हैं, है ना। नोट्स ऑफ 100 रुपीज़ ये, ठीक है, ये है आपके पास टू एक्स, यानी टू इंटू एक्स की वैल्यू हो गई 1000, यानी कितना हो गया ये टू टू थाउजेंड रुपीज़, यानी notes of rupees hundred two thousand. Similarly आपको नोट्स ऑफ रुपीज़ 50 निकालना है, है ना। 50 के लिए आपने थ्री एक्स माना था, है ना, तो क्या हो जाएगा आपके पास थ्री इंटू थाउजेंड, यानी हो गया ये आपका three thousand rupees. And again number of rupees ten कितना है आपके पास, फाइव एक्स, कितना हो जाएगा फाइव इंटू एक्स की वैल्यू है थाउजेंड, यानी ये फाइव थाउजेंड रुपीज़, यानी कि आपके पास आंसर टू थाउजेंड, थ्री थाउजेंड और फाइव थाउजेंड रुपीज़ आएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन भी फोर्टीन के ही सिमिलर है, बस उसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना है। ठीक है, उसे आपके लिए छोड़ती हूँ और बताइए करके, यदि आपको नहीं बनता है तो ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए और फिर मैं उसको सॉल्व ज़रूर करूँगी आपके लिए। ठीक है, चलिए आगे करते हैं। Friends, question number sixteen, The organizers of an essay competition decide that a winner in the competition gets a prize of rupees hundred and a participant who doesn't win gets a prize of rupees twenty-five. The total prize money distributed is rupees three thousand. Find the number of winners if the total number of participants is sixty-three. Question है, ठीक है, एक ऐसे कंपटीशन हुआ और जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं यानी कि जो प्राइज़ देने वाले हैं उन्होंने डिसाइड किया कि जो जीतेंगे उनको हम हंड्रेड रुपीज़ देंगे, राइट, और जो लूज़र्स होंगे या जो सेकंड आएंगे आप कह लो उनको हम ट्वेंटी फाइव रुपीज़ देंगे। ठीक है, और इन्होंने हमें ये भी बता दिया है कि टोटल पार्टिसिपेंट्स जो हैं वो हैं सिक्सटी थ्री, और ये भी कहा है कि थ्री थाउजेंड रुपीज़ जो है टोटल मनी डिस्ट्रीब्यूट की गई है इन पार्टिसिपेंट्स के बीच में, यानी कि जो जीते हैं और जो लूज़र्स हैं, यानी जो फर्स्ट और जो सेकंड आए हैं यू कैन से, उन सबको मिलाकर जितनी मनी दी गई है वो है थ्री थाउजेंड रुपीज़। तो आप बताओ कि, अ, find the number of winners, winners कितने थे। ठीक है, तो चलिए solution देखते हैं। Solution, let the number of winners of rupees hundred, देखिए है ना, मैंने लिख दिया है let the number of winners of rupees hundred be X. ठीक है, आपको यही बोला है कि नंबर ऑफ विनर्स आपको फाइंड आउट करने हैं और विनर्स वही होंगे जिन्हें हंड्रेड रुपीज़ वाला ये जो प्राइस है उन्हीं को मिलेगा ना, तो वो है एक्स, हमने मान लिया। तो and those who are not winner, अब जो विनर नहीं है तो जो विनर है वो एक्स है, तो जो विनर नहीं है वो कितने हो जाएंगे। तो देखिए आपके पास पार्टिसिपेंट्स हैं सिक्सटी थ्री, यदि मैं उसमें से एक्स माइनस कर दूं तो मुझे पता चल जाएगा कि जो विनर नहीं है। ठीक है ना। अच्छा, total sum of prize money distributed, कितनी प्राइज मनी दी गई है, ये है रुपीज़ थ्री थाउजेंड। ठीक है, चलिए यहाँ तक हमने सारा नोट डाउन कर दिया जो हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या कहता है कि in the competition gets a prize of rupees hundred and participants who does not win gets a prize of rupees twenty five और टोटल मनी दे दी गई थ्री थाउजेंड। देखो एक्स जो हैं जिन्हें हंड्रेड रुपीज़ मिलते हैं, ठीक है, और प्लस 63 माइनस एक्स वो हैं जिन्हें 25 रुपीज़ दी गई है, तो 25 से उसको मैंने माइनस कर दिया है ना, तो जो विनर्स हैं वो हो गए तुम्हारे, उनको मिला हंड्रेड एक्स, और जो लूजर्स हैं यानी जो विनर्स नहीं है कह लो आप, 63 माइनस एक्स इंटू ट्वेंटी फाइव मिला, और टोटल मनी है आपकी थ्री थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, यही है आपका क्वेश्चन, ठीक, यही कहता है, बस इसको आप सॉल्व करती हैं, कर दीजिए और फिर हमारा आंसर आ जाएगा। देखिए हंड्रेड एक्स हो गया ये, अब ये हो गया आपका sixty three into twenty five हो जाएगा एक तो, और एक हो जाएगा ट्वेंटी फाइव एक्स, और ये है आपका थ्री थाउजेंड। अब देखिए इसको हंड्रेड एक्स और प्लस इसको माइन मल्टीप्लाई कर दो, ट्वेंटी फाइव थ्री जा हो गया सेवेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव सिक्स जा कितने हो जाएंगे वन फिफ्टी, वन फिफ्टी और यहाँ पर हो गया सेवन, यानी one fifty seven and minus twenty five x is equal to आ गया आपका थ्री थाउजेंड। इसे सॉल्व करते हैं, हंड्रेड एक्स है माइनस ट्वेंटी फाइव एक्स है, कितना हो गया ये सेवेंटी फाइव एक्स, और वन फाइव सेवन फाइव वहाँ चले जाएंगे यानी राइट हैंड साइड में, तो ये हो जाएगा आपका three thousand minus one five seven five. ज़रा इसको माइनस कर लीजिए, कितना आएगा, ये हो गया आपका फाइव, ये नाइन में से seven, eight nine ten, eight nine यानी टू हो गए, और फिर नाइन में से फाइव हो गया फोर, और टू में से वन गए वन, यानी ये हो जाएगा आपका one four two five. Seventy five x is equal to हो गया आपका वन फोर टू फाइव। तो यहाँ पर मैं करती हूँ एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका वन फोर टू फाइव, यानी one thousand four hundred twenty five upon हो जाएगा आपका सेवेंटी फाइव। अब ज़रा इसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। देखिए हम इसे कर देते हैं फाइव वन जा फाइव, सिक्स सेवन यानी टू हो गया, फाइव फाइव जा हो गया फिफ्टीन। ये देखिए फाइव वन जा फाइव, नो सॉरी फाइव टू जा टेन कर लो इसको, फोर फाइव एट जा हो गया फोर्टी, फिर टू फाइव फाइव जा हो गया। अगेन अब क्या मैं फिफ्टीन से इसको मल्टी डिवाइड कर दूँ, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू जा थर्टी होता है तो फिफ्टीन वन जा हो गया फिफ्टीन, कितने बचेंगे फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन यानी फाइव ट्वेंटी और एट थर्टीन, एंड फिफ्टीन नाइन जा वन थर्टी फाइव, यानी ये नाइनटीन आ गया, यानी एक्स की वैल्यू हो जाएगी नाइनटीन। और एक्स क्या है, let the number of winners of rupees hundred is equal to x, find the number of winners, यानी कि एक्स जो है आपके नंबर ऑफ विनर्स हैं और ये आ रहे हैं हमारे पास नाइनटीन, ये होगा हमारा आंसर। ओके, तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नए सम्स के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।